हैंडलिंग के बारे में पढ़ेंगे। तो अब हम आलेख या ग्राफ के प्रकार के बारे में पढ़ेंगे। पहला ग्राफ या आलेख का प्रकार जो हम देखने वाले हैं, वो है चित्रोलेख या पिक्टोग्राफ। इस चित्र में एक पिक्टोग्राफ का उदाहरण दिया गया है। यहाँ पर एक कक्षा में बच्चों के द्वारा, बच्चों के द्वारा खेले जाने वाले खेलों के बारे में बताया गया है। यहाँ पर हर एक गेंद दस बच्चों के बराबर है। तो इससे हमें क्या समझ आता है? बेसबॉल में पाँच गेंद बने हुए हैं, यानी कि इसे पचास बच्चे खेलते हैं। फुटबॉल में तीन गेंद बने हुए हैं मतलब इसे तीस बच्चे खेलते हैं। और सॉकर में छह गेंद बने हुए हैं, यानी कि इसे साठ लोग खेलते हैं। हॉकी में दो गेंद बने हुए हैं, यानी इसे बीस लोग खेलते हैं। और बास्केटबॉल में चार गेंद बने हुए हैं, यानी कि इसमें चालीस बच्चे खेलते हैं। इस प्रकार हम पिक्टोग्राफ को पढ़ सकते हैं। दूसरा ग्राफ या आलेख जिसके बारे में हम पढ़ने वाले हैं, वो है दंड आलेख या बार ग्राफ। इस चित्र में एक दंड आलेख या बार ग्राफ का उदाहरण दिया गया है। इस चित्र में हम कक्षा के विद्यार्थियों के मनपसंद कलर का आलेख बना रहे हैं। तो यहाँ पर लाल 23 बच्चों या 23 बच्चों का मनपसंद कलर, ब्लू 15 बच्चों का मनपसंद कलर है, ये ग्रीन 10 बच्चों का मनपसंद कलर है। और ब्लैक पाँच बच्चों का और पिंक दो बच्चों का। इस तरह के, इस तरह से हम एक बार ग्राफ या दंड आलेख को पढ़ सकते हैं। अब तीसरा आलेख जो हम पढ़ने वाले हैं वो द्विय दंड आलेख या डबल बार ग्राफ है। यह ग्राफ, यह डबल बार ग्राफ का इस्तेमाल हम तब करते हैं जब हम दो सामान्य वस्तुओं की तुलना करना चाहते हैं। जैसे इस चित्र में एक डबल बार ग्राफ का उदाहरण दिया गया है। इसमें दो कार दो कार डीलर्स के व्यापार की तुलना की गई है।
अब एक उदाहरण। नीचे दी हुई सूचना को निरूपित करने के लिए एक उपर्युक्त आलेख खींचिए। अब यहाँ पर एक घड़ी घड़ी बेचने वाले द्वारा ये बनाया जा रहा है। यहाँ पर वह महीने द्वारा बेची गई घड़ी का चित्रण कर रहा है। तो जुलाई में वो हज़ार घड़ियाँ बेचता है, अगस्त में पंद्रह सौ, सितंबर में भी पंद्रह सौ, अक्टूबर में दो हज़ार और नवंबर में ढाई हज़ार। तो जब तुम पीछे दिए गए उदाहरण का चित्रण करोगे तो तुम्हें कुछ ऐसा मिलेगा। अब हम आंकड़ों का संगठन के बारे में पढ़ेंगे। असंगठित रूप में प्राप्त आंकड़े यथाप्राप्त आंकड़े कहलाते हैं। उदाहरण के तौर पर अगर हम किसी लोगों के समूह को उनके मनपसंद फल का नाम पूछे तो उनके जवाब कुछ इस प्रकार होंगे। यह एक असंगठित आंकड़ों का उदाहरण है। अगर हमें इसी आंकड़ों को संगठित में परिवर्तित करना है तो हमें उसे इस प्रकार लिखना होगा। किसी भी विषय की मिलन चिन्ह की संख्या उस विषय की बारंबारता कहलाती है। यह जो टेबल लिखी गई है, इसे हम बारंबारता बंटन सारणी कहते हैं या अंग्रेज़ी में एक फ्रीक्वेंसी डिस्ट्रीब्यूशन टेबल कहते हैं। अब हम वृत्त आलेख या पाई चार्ट के बारे में पढ़ेंगे। एक पाई चार्ट का उदाहरण यहाँ दिया गया है। यहाँ पर प्रत्येक त्रिज्या खंड का साइज़ या आमाप उसके द्वारा निरूपित क्रियाकलाप या सूचना के समानुपात, समानुपाती होता है। अब हम पाई चार्ट खींचना सीखेंगे। उदाहरण के तौर पर यहाँ पर एक टेबल दी गई है, इसका पाई चार्ट हम बनाएँगे। यहाँ पर पचास प्रतिशत एरिया चॉकलेट चॉकलेट को जाएगा, पच्चीस प्रतिशत एरिया वैनिला को जाएगा और पच्चीस प्रतिशत एरिया अन्य प्रकार के आइसक्रीमों को जाएगा। तो जब हम इसका पाई चार्ट देखेंगे तो वो ऐसा कुछ होगा। यह चॉकलेट वाला एरिया है जो 50 प्रतिशत होना चाहिए था और है। यह हमारा वैनिला वाला एरिया है जो 25 प्रतिशत होना चाहिए था और है।
और ये हमारा अन्य प्रकार वाला एरिया है, जो भी पच्चीस प्रतिशत होना चाहिए था और पच्चीस पच्चीस प्रतिशत।